हेलो डिये इस्टूडेंट्स, वेलकम बेक टू माई इस्टूडी मेडियल ही चैनल और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग पढ़ने और समझने वाले हैं कार्य पत्रक 45 यानि कोक्सिट नमबर 45 जो क्लास 6 के समाजब ग्यान के बच्चों के लिए दिनांग 29 दिसंबर 2021 के लिए सेडियोल किया गया है और जिसका विषय है उपनी सदूड तो बच्चों आएए देखते हैं जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रस्णों का उत्तर ढोने का प्रयास कर रहे थे उनमें से कुछ मृत्तू के बाद जीवन के बारे में जानना चाहते थे जबकि अन्य यग्यों की उप्योकता के बारे में जानने के इस शुकते इन में से अधिकांस चिंतकों का यह मानना था कि इस विश्व में कुछ ऐसा तो है जो अस्थाई है और जो मृत्यों के बाद भी बचा रहता है उन्होंने इसका वड़न आत्मा तथा ब्रह्म और सार्भौम आत्मा के रूप में किया है वे मानते थे कि अंधता आत्मा तथा ब्रह्म एक ही है ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिसदों में हुआ है उपनिसद उत्तर बैदि गरंथों का हिस्सा थे उपनिसद का साब्दिक अर्थ गुरू के समीब बैठना था देखें उपनिसद का अर्थ होता है, उप मतलब समीब और निसद मतलब होता है बैठना, मतलब गुरू के समीब बैठने को बोलते हैं उपनिसद, इस ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यातों के बीच बाचित का संकलन किया गया है, प्राया यह विचार सामान वार्था लाब करूप में प्रस्तुत किये गए हैं हमने देखा कि उपनिसद का अर्थ क्या होता है उपनिसद का अर्थ होता है गुरू के समीब बैठना और इसमें जो भी विचारक थे उनका यही लच्छ था कि संसार का त्याग जब होता है जब आदमी मरता है तो वो कहां जाता है और उस पे विच्छ फोकस किया गया था उसमें और देखे एक कहानी हम लोग पढ़ेंगे बुधिमान बिखारी ठीक है तो एक कहानी यह बुधिमान बिखारी की तो उसके विच्छ में हम लोग आये पढ़ते हैं देखे यह वारतालाद च्छांदोग ये उपनिसद नामक प्रसिद उपनिसद की ये कहानी पर अधारित है सौनक और अभिप्रतारिन नामक दो रिसी सार्भावम आत्मा की उपासना करते थे सार्भाव मतलब हर जगा एक बार जो ही वे भोजन करने के लिए बैठे एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा सौनक और अभिप्रतारिन क्या था कि दो रिसी थे और वो सार्भावम उसमा का जो है उपासना करते थे एक बाद जो ही वे लोग भोजन करने के लिए बैठे ही थे कि एक भिखारी आया और वो भोजन मांगने लगा सौनक ने कहा हम तुम्हे कुछ नहीं दे सकते ठीक है भिखारी ने पूछा बिद्वान जन आप किसकी उपासना करते हैं तो अभी प्रतारिन ने उतर दिया सार्भावम आत्मा की ओ इसका मतलब आप यह जानते हैं कि यह सार्भावम आत्मा संपूर बिस्व में बिद्यमान है रिस्यों ने कहा हाँ हाँ हम यह जानते हैं भिखारी ने फिर पूछा अगर यह सार्भावम आत्मा संपूर बिस्व में बिद्यमान है तो यह मेरे अंदर भी बिद्यमान है मैं कौन हूँ मैं इस बिस्व का एक भागी तो हूँ तुम सत्य बोलते हो यूव ब्रामः इसलिए है रिस्यों मुझे भोजन न देकर आप उस सार्भावम आत्मा को भोजन देने से मना कर रहे हैं भिखारी की बात की सचाई जान का रिस्यों ने उसे भोजन दे दिया देखें ये जो कहानी है इसका वर्ण चान्दोग उपनिसद में दिया गया है और इसमें एक बुद्धिमान ब्रामः मलता बुद्धिमान भिखारी आता है और वहां दो रिसी बैठे होते हैं सौनक और अभी प्रतारिम वे लोग भोजन करना सुरू ही कर रहे होते हैं तब तक वो भिखारी आता है और भोजन की मांग करता है इस पे जो सौनक कहता है कि नहीं हम तुम्हें खाना नहीं दे सकते तो भिखारी कहता है कि आप किसकी उपासना करते हैं तो यह लोग बोलते हैं कि हम सारुभौम आत्मा के उपासना करते हैं तो वो चुंकि जो भिखारी था वो काफी दिमान था उसने कहा कि अगर आप सारुभावम आत्मा के उपासक है तो यानि कि ये जो आत्मा है ये सब में भी दिमान है अगर मुझे आप भोजन नहीं कराते हैं तो कहीं न कहीं आप सारुभावम आत्मा का क्या करें निरादर कर रहे हैं उनको उन्ही को आप भोजन देने से मना कर रहे हैं इस बात का असर क्या हुआ कि जो सौनक थे और अभी प्रताडिन थे उनको भी लगा गहां यह हमसे गलत हो रहा है तो उन्होंने उस भिखारी को भोजन कराया इससे related प्रस्न है, भिखारी ने भोजन पाने के लिए रिसियों को किस तरह मनाया? तो बच्चों इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, भिखारी ने रिसियों को सार्व भौम आत्मा का सही रूप में ग्यान देकर भोजन पाने के लिए मनाया, वो विखारी ने क्या किया कि उनको सारभौम आत्मा का सही मायने बताया और जिसके अधार पे वे जो रिसी थे उन्होंने उनको भोजन दिया तो बचों आज के वर्ट सीट में बस इतना ही आज के वर्ट सीट काफी आसान थी और आई हो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करेंगे दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा सेर करें और चैनल पर नए होते चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें इसक साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यबाद थैंक यू